दूस्तों कई बार ऐसा होता है कि आपके WhatsApp नमबर पर विदेशी नमबर से मैसेज आता है या कोल आती है वीडियो कोल भी अकसर आप सोच रहे होते हैं कि किसी विदेश में बेटे शक्स ने आपको मैसेज या कोल किया है जबकि हाकिकत यह होती है कि वो शक्स इंडिया में ही बेटा होता है अब आप भी सोच रहोंगे कि यार कहीं कोई ऐसा जुगार दर्याया जाए कि हम भी किसी को बेवकु बना सके अपने पास भी काश किसी विदेशी नंबर से वोटसेप अकाउंट हो तो चलिए अब आपको तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को दोस्तों सबसे पहले आपके पास एक वोटसेप अप्लिकेशन होना चाहिए जहां पर आप USA नंबर से अकाउंट क्रियेट कर सकते हैं तो इसके लिए एक सिंपल सा तरीका है अगर आपके पास MI mobile है या फिर कोई ड्यूल अप अप्लिकेशन भी यूज कर सकते हैं तो मैं हमाई से आपको ड्यूल आप वोटसेप का जन्रेट कर के दिखा रहा हूं रही है इससे पर नए आकाउट कर सकता हूं यानि कि हमें WhatsApp account generate करने के लिए हमारे पास एक USA का number होना चाहिए और वो USA number मिलेगा हमें एक application से यहाँ पर दो application के बारे बताऊँगा एक है second line application आपको second line लिखना और इसके अलावा दूसरी application है text now Play Store पर टाइप करेंगे second line या text now दोन अप्लिकेशन आ जाएगी मैं अभी के लिए आपको second line एप से बता रहा हूँ क्योंकि यह easy है काफी reliable भी है तो आपको यहाँ पर second line को install कर लेना है यह कुछ time लेता है अप्रोक्सी 30 MB की यह file है अब इसे open कर लेंगे डाउनलोड होने के बाद में अब यहाँ पर आपके सामने दो option आएंगे create account और login का अगर आपके पास पहले से account है तो आप login कर सकते है अगर आपके पास account create किया हुआ नहीं है तो आपको account create करना और इसमें आप email id कोई भी डाल सकते हैं कोई भी email id verify नहीं करता यह password भी आप कोई भी डाल सकते हैं verify नहीं करेगा आपने दुनों डाल दिया है, ये create account की process complete करने वाला है, अब ये यहाँ पर कुछ आपको options दे रखे हैं, यहाँ पर setup करने है, अब आपको यहाँ पर एक code देना है, USA का कोई भी code, मैं 6 से start होने वाला लगबग कोई भी digit डाल सकते, ये डाला, आपके पास कुछ numbers आएंगी, ये हर 50 second के बाद में refresh हो सकते हैं, मैंने ये number select किया है, मैं continue करूँगा इस number को select करने के बाद में, अब ये number मेरा हो गया है, मैं यहाँ से इसे copy कर लेता हूँ, ये मुझे WhatsApp में डालने के लिए काम आएगा, ये number copy भी हो गया, इसके उपर आप प्रेस करेंगे, तो ये copy हो जाएगा automatically, यहाँ पर कुछ permissions प्रोवाइड करनी है, अगर आपको caller ID एक्टिवेट करनी है तो, अब मैं WhatsApp पर जाऊँगा, agree करूँगा यहाँ पर, अब मुझे select करना है USA का number, तो यहाँ पर code number 1 है, directly मैं options में select कर सकता हूँ, यहाँ जैसे यहाँ पर 1 लगाऊँगा, आ जाएगा, मुझे number वो paste करने है, और next कर देना है, देखिए ये message नहीं लेगा, याद रखिए ये message नहीं लेगा, आपको wait करना है, यहाँ पर कुछ seconds के लिए, आप इसे continue करें, और इसके बाद wait करें, कुछ seconds के लिए, बाद में ये call me का option activate हो जाएगा, अब जैसे ही ये call me का option activate हुआ है, आपको press करना है, उसके बाद में wait करना है, और आपको जाना है, अब फिर से second line application पर, वेट कीजिए, कुछ seconds के wait के बाद में, आपके पास एक call आ जाएगा, आपको call attend करना है, और देखिए, अब यहाँ पर आपको उस number के OTP मिल चुके है, इस OTP को आपको WhatsApp पर जाकर paste करना है, आपने paste कर दिया, यह activate हो गया है, अब आपका number, यहाँ पर आपको कोई भी नाम डालना है, और आपके सारी chats, जो आपके account में है, वो सारी के सारी यहाँ पर add होगी है, आप अपने account को access कर सकते हैं, यह आपके पास में तयार है, आपका USA का number, आपके देखिए, यहाँ पर आपका नाम भी दे बहुत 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 शुक्रिया, जैन जैबाराद